हमिरपुर समेथ पूरे परिदेश में पसों में बढ़ रही बांचपन की बिमारी ने पशु पालकों की चिंताएं बढ़ा दी हैं गायव भैंस में बांचपन का मर्ज अधिक देखने को मिल रहा है जिला में 10-15 फिस्ती दूद देने वाले पशु बांचपन का सिकार हैं पशु चिकिसा विवाग भी इस रोक से बचाव के लिए कोई खास पहल नहीं कर रहा है दुधारू पशु में गरवधारन न होने से लोग इने बेचने के लिए मजबूर हैं वहीं यूरिया खाद के बढ़ते प्रचलन से पशु की दूद में कमी के साथ पांसपन के बढ़ने से पशु पालक फिवचिंती थें और समस्या से निदान के लिए विवाग का मुह ताक रहे हैं जमली धाम की संचलक रसील सिंग मनकोटिया ने बताया कि सरकार हजार और पे खरच कर इन टीकों को खरीती है और फिर पश्यों को कृतिम गरवधारन करवाया जाता है और पश्यों को गरव न ठैरने पर पशु पालकों को निराशा हाथ लग रही है पशु पालकों को ने प्राकरितिक गरव धारन को ही उचित ठैराया है अच्छी नसल वद्धारों पशों में बांसपन की शिकायत जादा मिल रही है पशों में ये बिमारी पोशक तत्वों की कमी से होती है भूसा वराशन के उत्पादन में अधिक रसाइने खात का प्रियोग करना इसकी वज़ा बना है पशों चकिसकों का कहना है कि इसे दूर करने के लिए पशों को हराचारा बरसीन्व जोई का नियंतर न्डोस देना चाहिए हरे चारे को तियार करने में गोवर जैविक और हरी खात का इस्तिमाल करें ज्यादतर पशो पालक अच्छी नशल के महंगे पशो खरीद लेते हैं लेकिन रकरकाब भरपूर मातरा में पोशक ततब नहीं दे पाते हैं इसी से पशो एक दो बार बच्चा देने के बाद बाज़पन का शिकार हो जाते हैं पशो को पहले से ही प्रयापत मातरा में पोशक ततब मिलते रहें तो बाज़पन की बिमारी से बचाया जा सकता है हमेर पोशिला पशुच किसालया के डॉक्टर अबनी शर्मा ने बताया कि रशाइनी खास से तयार किया गया चारा खाने से पशो की आंतरिक क्रियाओं का विस्तार नहीं होता है उन्होंने काहा कि अगर औरगनिक खेती को और बढ़ावा दे तो बाज़पन के लेक्षनों में कमी आएगी और समस्तर से निदान मिल सकेगा और अगर हम कैमिकली ग्रोन फॉडर ट्रीज या फॉडर प्रांट्स को हम पशों को देते हैं तो पशों में भी उसका नुकसान हो रहा है पश्वों में भांजपन आ रहा है, पश्वों में बार बार टीके ले रहे हैं उसके लिए और उसकी बज़ा वो ही कैमिकल की, उन कैमिकलों की बज़ा से ही उसमें हमारे को प्रबलम आ रही है, अगर हम ऑर्गेनिक खेती के उपर जाएंगे और पश्वों दौरा जनित जादा से जादा क्षेत्र में और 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 खेती के प्रड्यूस का भले ही प्रड्यूस का मोता है लेकिन उसकी कॉस्ट जादा मिलती है, तो इकनोमिकली वह वाइबल है, सबी उस खाद का उप्योग करें ताकि हम सबी के स्वास्थया पर कोई बुरा असर ना पड़े, दूसरा बरेया बढ़ को कोई नुकसान नो हो,